हेलो दोस्तों आप सभी का एकबर स्वागत है स्टड़ी 91 के यूडूब चैनल पर मैं सुभाम सिंग आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज एक देखें नई सी क्लास है मैं आज का तिकड़म लेका है हूँ आप लोगे लिए यह वो तिकड़म है जो आपके जिंद किसी भी competition exam के आप तेयारी करते हो यह सवाल तो आने आने भाई फिक्स रहता है एकदम हाथ पैर गले मिलते हो पार्टी में जाते हो लोगों से हाथ मिलाते हो जब ऐसे सवाल आ जाते है तो आपके हाथ पैर सूजने लगते भाई पेपर के टाइम पर यह कौन से सवाल आग जितने लोग भी हैं सभी लोग पहले वीडियो को जल्दी से subscribe कर से share कर दो भाई और like कर दो और daily आपको पता है मेरी और भी सारी classes मज़ा आती रहती है class में डिलकुल बिलकुल daily रात को 9 बचे लेके आता हूँ आप लोग के लिए तो आज मैं आप लोग पिटारा में लेके जाते हो या क्रिकेटर फुटबॉल खेलते हैं उसमें कितने टीम का क्वालिफाई कितना होगा क्या होगा सब कुछ या फिर सिपका नोटी सारे तरह की बाते एक वीडियो में पढ़ा हूँ अभी आने वाले पांच से दस मिन पे देखो मज़ा आ जाए तम concept clear है आपका चल सिर्फ ट्रिक बताऊंगा आपको basic जानना है और तरीके जानना है तो प्लेलिस में जाओ न स्टडी 91 के प्लेलिस में मैट्स में जाओ न सारी मैट्स पूरी फ्री पढ़ा चुका हो भई जाओ तो सही देखो तो सही ठीक न चली ये देखे क्या लिखा हो है एक चिडिया घ कितने खरगोस कितने कबूतर बस इतना पता होना ची जिंदगी में एक बार चिडिया घर गय होने ची वही कबूतर की कितने पैर होते हैं दो कबूतर की संग्या बूचा ना कबूतर के दो पैर हैं ये पता है दो पैर है तो चार का गुड़ा खरगोस यानि खरगोस के चार होते हैं, 4 से गुड़ा किस में, सिर कितने हैं, 200, a difference of 580 divide by 2 करना है, बस, आगे answer कभूतर का, 800, 580, घड़ा दिया, कितना हो गया, बही, तेहां, देखो, 220 हो गया, divide by 2, answer 110, 110 कभूतर है, 110 कभूतर आगे, अगर खरगोस पूस्ता, तो खरगोस भी बता देते, वैसे तो आप च से भी कर सकते, 2 गुड़े 200, difference of 580, divide by 2 करना, 400 और 580 का difference कितना आता है, आपको गे 180, divide by 2, यानि answer 90, 90 खरगोस, 110 कभूतर, 90 खरगोस, 110 कभूतर, मैं अज़के तिगडम का, पहला पिटारा खुल चुका है भाई, एक तम सांधार तरीके से, देखो, मजा आ गया, भीया, अग अगर आपसे, 2 पैर वाले का पूचे, चार का गुड़ा करो, head में और पैर घटा दो, दूसरी बार, अगर मान लो, 2 पैर वाला पूचे, तो 4 का गुड़ा करो, head में और पैर घटा दो, बस, plus, minus, ध्यान मत देना, बड़े value में से, छोटे घटा गे, divide by 2, answer आ गया, अगला ये trick है, basic x-x-man के लोग लगाते हैं, उनको देखेंगे बाद में, ये देखो, एक और सवाल इसी तरह का मुर्गी वाला आ गया, समझो जरा, रवी के घर में मुर्गी हैं, और उनके क्या है, सिर्गी ने जाएं, तो 90, अब देखो, मान लो, मुर्गी के 2 होते हैं, और खर चार से गुड़ा, चार पैरवालों को 2 से गुड़ा, तो 4 गुड़े 90, 360, difference of कितना है, उसका difference जली बताओ, 224, divide by 2, यानि 136, divide by 2, आगया answer 68, यानि कि 68 हैं, और पूरे 90 हैं, जिसमें से 68 हैं, तो निकालने की जरूरती नहीं खरगोस, आप directly बता सकते हो, 90 में से अगर हम 68 घटा दें, तो 22 बचेंगे, 22 खरगोस, कितना सेकेंड लगेगा पेपर में, अगर आप फॉर्मुलेस अगर ट्रिक से भी करोगे, तो भी आ जाएगा, खरगोस वाले में, सिर में 2 का गुड़ा, 180, और उसमें से 224 घटा है, 44 का आदा 22 बन गया भाई, ये तिगडम का पहल जो कि एक दूसरे से, एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, तो कुल कितने प्रकार से हाथ मिलाए जाएंगे, एकदम आसान से ट्रिक बताऊंगा, इसके लिए ट्रिक देखो बस, बस तुम ट्रिक ही ट्रिक देखो भाई, मजा आ जाएगा इसको लगाने पे, क्या लिखा हुआ ह देखो बिवासमारों में 40 बेटती है ना प्रतेग बेटती एक दूसरे से हाथ मिलाता हो तो कितने प्रकार से 40 है 40 से कम करो कितना हुए 49 इसी का आधा कर दो 20 बार में 49 दुनी के 78 780 तरीके से हाथ मिलाए जाएंगे बन गया आंसर तिगड़म नंबर 2 हाथ पैर मिलाना गले मिलना या फिर इसमें वो भी सवाल बनते हैं क्रिकेट टीम में वर्ल्ड कप में 25 टीमें हैं 25 टीमें एक दूसरे से मैच खेलती हैं तो एक टीम कितने कितने बार कितने मैच खेलेगी 25 टीमें एक कम गरो 24 डिवाइड मैच खेलने पड़ेंगे उनको इस तरह के भी सवाल आते हैं सांदार से तरीके से आपने कह दिया कुल इतने मैच होंगे मतलब ये 300 क्या है कुल टूनामेंट में 300 मैच खेले जाएंगे ये ये नहीं है कि एक टीम खेलेगी पूरे टूनामेंट में 300 मैच खेले जाएंगे यह आपने निकाल लिया, तो तिगड़न नंबर टू भी हलो गया, आगे बढ़ते इसी तरह का एक और सवाल थोड़ा सा लिबल बढ़ा के चट करते हैं, क्यासे, किसी पाटी में 31 व्यक्ति हैं, ठीक है भाई, प्रतेग बेक्ति एक दूसरे से हाथ तो मिलाता है, परन्तु एक बेक्ति किसी से हाथ नहीं मिलाता, नाराज हो गया होगा पाटी में, उसको इन्विटिशन भी बुलाया होगा, किसी ने कोई दिक्कत कर दी होगी, भाई कहता, मैं किसी से नहीं हाथ मिलाता, मैं ऐसे आया, बस खाने भीने, घूमने टेलने, साधियों का मावल चल रहा आजकल एक दम, तो देखो, किसी से नहीं हाथ मिलाता, तो कुल कितने प्रकार से हाथ मिलाता, अब आप गल्दी क्या कर देतो, 31 दिया डिरेकले, अरे एक ने तो हाथ मिलाया है नहीं, उसको छोड़ दो, यानि कितने बच गया है, 30, मैंने कहा, एक कम कर दो, 29, दिवाइड इसका हुआ खतम, पिटारा का दो तिगडम खतम हो गया, अब अपना तीसरा तिगडम सुरू करता है, जो सिक्का वाला आता है, वई, सिक्का वाले सवाल आपके एकजामें बहुत परिशान करते हैं, उसके लिए भी सांदार सी ट्रिक है, एकदम मजा आ जाएगा, देखो सिक्का सुरू होने जा रहा है आपका, समझो, सिक्का वाला सवाल यहाँ पर, किसी बकसे में 180 सिक्के हैं, एक रुप्या 50 पैसा, 25 पैसे के सिक्के रूप में रखे गए, उनकी संख्या का अनुपाद 2, 3, 4 है, तो 50 पैसे के, देखो, दो पैटन के सवाल बनते हैं, सिर्फ दोई, अनुपाद या तो सिक्का का देता है, या तो मुल्य का देता है, बस, यही दो पैटन के सवाल बनते हैं, इससे ज़्यादा कोई बना ही नहीं आस तक, ठीक है, तो चलो, देखते हैं सरा, पहले बताओ अनुपाद किसका दिया, आपने कहा संख्या का अनुपाद द या न, यानि कि नंबर का अनुपाद दिया है, कितना है, एक रुपया है, पचास पैसा है, और पच्चिस पैसा है, संख्या का अनुपाद, दो अनुपादे, तीन अनुपादे, चार यही लिखा हुआ है, मैं कहता हूँ, अगर संख्या का है न, उसको प्राइस में बदल रुपीज में बदल लो भाई किसमें रुपीज में बदल लो अब एक रुपे का दो सिक्का तो क्या रुपिया हुआ आप बोलोगे दो रुपिया हुआ एक रुपे का तीन सिक्का तो क्या रुपिया हुआ धेड़ रुपिया हुआ 25 पैसे का चार सिक्का तो दो रुपिया तो बनेगा यानि कुल मिलाकर 2, 1, 3 और ये 4 साड़े 4 का अनुपाद कितना हो गया कुल मिलाकर 180 रुपया है 180 तो ये इसको काट देगा किती बार में 40 बार में यानि 40 गुना है एक का अनुपाद 45 हो गया क्या पूछा है 50 पैसे के सिक्कों की संख्या यही तो है 50 पैसे के सिक्कों की संख्या 3 यानि कि 40 तरी का 120 बन गया आंसर तिगड़म नंबर 3 हुआ खतम लेकिन अभी एक टाइम एक तो बचा हुआ है अभी एक कौन सा बचा हुआ मेरे दोस्ट आप बोलोगे इसमें तो सर नंबर का रेशियो दिया हुआ था अमरे प्राइज में बदल के दिया तो दूसरा दूसरा प्राइज का रेशियो देगा तो नंबर में बदल के करेंगे बस नंबर से प्राइज दाना है तो भाग करना है उनकी वैलियू से ठीक ना भाग कर देना है नेक्स्ट तिगड़म नंबर त्री वाला जो था बक्से में ये भी देखो ध्यान से इसको क्या लिखा हुआ है भीया अनुपात मुल्य का दिया हुआ है मुल्य मन्ता प्राइज रुपीज का अनुपात कितना दिवा तेरा अनुपाते एक ज्यारा पर दिया किसका ये तो द बदल लिया हमने इसको नंबर में बदल लिया अब बताओ एक रुपिया का तेरा रुपिया है तो कितने सिक्के हुए आप बोलो तेरा ही तो हुए और पचास पैसे वाले एक ज्यारा रुपिया में कितने सिक्के हुए गुड़े दो एक रुपे में पचास पैसे के दो सि कुल कितने सिक्के हो गए आप बोलोगे कुल मिलाकर 35 सिक्के और इन्ही का तो अनुपाद दिया है 210 यहाँ पर कुल मिलाकर 210 सिक्के यानि यह इसको काट देगा 6 बार में तो यानि आप से क्या पूछा एक उरुपया वाले सिक्कों की संख्या यही तो रहा है एक उरुपया जो सबसे खदरनाख होते हैं क्या-क्या सिर पैर वाले जो आते हैं जीव जन्तु वाले चिडिया घर वाले अब हमें जानना होता है पैर सिर गाउंट करके ऐसा नहीं करना ठीक है न एक दम बता है सांदार सी ट्रिक देखते ही आंसर दूसरा पाटी समारों में हाथ मिलाना गले मिलना करकेट टीम का मैचस کھیलना कितने टुनामेट में मैच होंगे वो सिक्का वाला था सिक्का मतलब जो भी हमारे सिक्का करशी के कुश्चन आते दो ही पैटन पे नमबर से रूपीज, रूपीज से नमबर बस आपको चेंच करने आना चीये जिनको भी ना समझ में आ वीडियो को दुबारा देखो सब प्यार से समझाया A to Z हर एक बास समझ में आ जाएगी ठीक है और अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना और जो लोग भी नए हमारे चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और प्लीज अगर आप इसी भी कॉंपिडिशन के एक्जाम के आप त्यारी करते हो ये तिगडम आपको जरूर परिशान करता है ठीक है दोस चलिए तो और इसके बाद मेरी और भी सारी वीडियोस प्लेलिस में पड़ी होई है आप देखते क्यों नहीं सारी फ्री है पैसे नहीं लेता फ्री में ह सारी देखो जाके प्लेलिस में सब पड़ी होई है है ना study91 के प्लेलिस में जाओ नीचे मैट्स की एक प्लेलिस मिलेगी उसमें सारी वीडियोस मेरी मिलेगी ठीक है मर दोस चलिए तो आज के लिए इतना बहुत है मिलते है अपनी नई क्लास नई तिगडम के साथ अगर आ और तिगडम चाहिए तो कमेंट और लाइक करना मत भूलना सेर जरूर करना और जो लोग नए हैं वो सब्सक्राइब करें थाइंक यू निजाय लब यू आल